नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि PF ACCOUNT में गलत अपडेट हुई DATE OF BIRTH को सही करवाने के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे PF ACCOUNT में हमारी DATE OF BIRTH यानी कि जन्म तारीख अपडेट होती है। अब कई बार वो DATE OF BIRTH गलत अपडेट हो जाती है। तो अगर PF ACCOUNT में DATE OF BIRTH गलत अपडेट हो जाए तो उसे हम ऑनलाइन सही तो करवा सकते हैं, लेकिन DATE OF BIRTH को सही करवाने के लिए कुछ डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ती है। तो PF ACCOUNT में गलत अपडेट हुई DATE OF BIRTH को सही करवाने के लिए कौन से डॉक्यूमेंट लगते हैं, ये बताने से पहले मैं आपको एक जानकारी बता देता हूँ कि DATE OF BIRTH को सही करवाने के लिए डॉक्यूमेंट तो लगते हैं, लेकिन DATE OF BIRTH को सही करवाने के लिए डॉक्यूमेंट लगेंगे या नहीं, ये एक कंडीशन पर डिपेंड करता है। तो अगर बात करें उन कंडीशन के बारे में, तो ये है कि अगर आपकी सही DATE OF BIRTH और गलत DATE OF BIRTH में तीन साल से कम का अंतर है और ऐसी कंडीशन में अगर आप अपनी DATE OF BIRTH को सही करवाते हैं तब आपको किसी भी डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर यही अंतर तीन साल से ज़्यादा का हुआ और तब ऐसी कंडीशन में अगर आप अपनी DATE OF BIRTH को सही करवाते हैं तब आपको कुछ डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी और उन डॉक्यूमेंट को आपको ऑनलाइन ही अपलोड करना पड़ेगा। तो आप जानते हैं कि DATE OF BIRTH को सही करवाने के लिए कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे और उन डॉक्यूमेंट को कैसे अपलोड करना है। तो अगर आपकी सही DATE OF BIRTH और गलत DATE OF BIRTH में तीन साल से ज़्यादा का अंतर है और अगर आप DATE OF BIRTH को सही करवाते हैं तो जो डॉक्यूमेंट लगते हैं वो कुछ इस तरह है, जैसा कि आप यहाँ कंप्यूटर स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ लिखा है important, the variation between the date of birth in your Aadhaar and EPF database is more than three years, hence please upload an PDF file of any of the following documents. इसका मतलब वही है जो मैंने अभी आपको बताया कि अगर आपकी सही DATE OF BIRTH और गलत DATE OF BIRTH में तीन साल से ज़्यादा का अंतर है तो नीचे दी गई डॉक्यूमेंट की लिस्ट में से किसी एक डॉक्यूमेंट की पीडीएफ फाइल को आपको अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट की लिस्ट यहाँ मैं आपको बता देता हूँ। तो पहला डॉक्यूमेंट है birth certificate issued by registrar of birth and death. दूसरा डॉक्यूमेंट है any school education related certificate. तीसरा डॉक्यूमेंट है certificate based on service record of PSU government. चौथा डॉक्यूमेंट है पासपोर्ट। पांचवा डॉक्यूमेंट है any other reliable document issued by government department. और छठा डॉक्यूमेंट है medical certificate by civil surgeon. तो अब इनमें से किसी भी एक डॉक्यूमेंट को आप आधार कार्ड के साथ में ऑनलाइन अपलोड कर सकते हैं। मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि डॉक्यूमेंट कैसे और कहाँ पर अपलोड करना है। तो DATE OF BIRTH को सही करने के लिए जब आप यहाँ अपनी DATE OF BIRTH एंटर करेंगे तब अगर आपकी सही और गलत DATE OF BIRTH में तीन साल से कम का अंतर है तब आपको कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना है। लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि अगर सही और गलत DATE OF BIRTH में तीन साल से ज़्यादा का अंतर रहेगा तो एक तो इस तरह की डॉक्यूमेंट की लिस्ट आ जाएगी जिसके बारे में मैं आपको बता चुका हूं, तो इसे तो हम क्लोज कर देते हैं। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर एक नया ऑप्शन देखने को मिलेगा।
ये डॉक्यूमेंट को अपलोड करने का एक नया ऑप्शन है, यहाँ लिखा रहेगा upload document in support of date of birth. इस ऑप्शन के जरिए आप डॉक्यूमेंट को अपलोड कर सकते हैं। अभी हमने जाना कि डॉक्यूमेंट कहाँ अपलोड करना है, लेकिन डॉक्यूमेंट अपलोड करने से पहले कुछ बातें भी हैं जो मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके लिए मैं यहाँ क्वेश्चन मार्क पर क्लिक करता हूँ। तो डॉक्यूमेंट अपलोड करने से पहले आपको इन बातों का पता होना ज़रूरी है। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ लिखा है the file should be in PDF format only, यानी कि जो भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड करेंगे उन डॉक्यूमेंट की पीडीएफ फाइल को ही आप अपलोड कर सकते हैं। दूसरा पॉइंट है file size should not be greater than two M B. इसका मतलब यह है कि डॉक्यूमेंट की जो भी पीडीएफ फाइल आप अपलोड करेंगे उस पीडीएफ फाइल की साइज सिर्फ दो एम बी होनी चाहिए, दो एम बी से ज़्यादा की साइज नहीं होनी चाहिए। तो ये दो पॉइंट है जिन्हें आपको ध्यान रखना है जब भी आप PF ACCOUNT में DATE OF BIRTH सही करवाते समय डॉक्यूमेंट को अपलोड करेंगे। तो PF ACCOUNT में DATE OF BIRTH को सही करवाने के लिए जो भी डॉक्यूमेंट लगते हैं उनके बारे में भी आपने जाना और उन डॉक्यूमेंट को कैसे अपलोड करते हैं ये भी आपने इस वीडियो में देख लिया है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि इनमें से किसी भी एक डॉक्यूमेंट को आपको आधार कार्ड के साथ में पीडीएफ कॉपी में अपलोड करना है, इससे आपकी DATE OF BIRTH सही हो जाएगी। लेकिन यहाँ मैं आपको एक जानकारी ये बता देता हूँ कि इतना सब कुछ करने के बाद भी आपके PF ACCOUNT में आपकी DATE OF BIRTH तभी सही हो पाएगी जब आपका एम्प्लॉयर उसे अप्रूव करेगा, क्योंकि DATE OF BIRTH को सही करवाने की रिक्वेस्ट जो होती है वो आपके एम्प्लॉयर के पास जाती है जिसे वो अप्रूव करता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके PF ACCOUNT में DATE OF BIRTH सही हो जाए और वो जल्दी सही हो जाए तो इसकी जानकारी आपको अपने एम्प्लॉयर को देना है कि आपने DATE OF BIRTH को सही करवाने की रिक्वेस्ट को सबमिट किया है जिसे वो जल्द ही अप्रूव कर दे। ऐसा अगर आप करते हैं तो आपके PF ACCOUNT में आपकी DATE OF BIRTH जल्द ही सही हो जाएगी। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूं दोस्तों आज के इस वीडियो के जरिए DATE OF BIRTH को सही करवाने में लगने वाले डॉक्यूमेंट के बारे में मैं आपको आसानी से समझा पाया हूं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।